आज का जो टॉपिक है वो है हेल्थ तैसा जितना मर्दी कमाल हो अगर आपको यह नहीं पता कि अपनी बॉड़ी को कि यह उससा पीट कैसे रखना है और सिर्फित फिट नहीं अंदर से भी जासे रखना है लोग कोशिश करते तो हैं इस्पेशली लड़किया हैं वैँ जुआ कि लोगा वेट लोगा टंसको क्या होता है अंदर की अनर्जी खत्म हो जाती है् कि मतलब है अंदर से अनर्जी भड़ती रहें बहार से आप टे exist कि रहें у इसका health इसे क्या connection है ठीक है तो ऐसे बीच में गुसाना नहीं है किसी भी unnecessary topic को जिस topic पे हम है उसी पे stick रहना है अगर उससे related कुछ नहीं समझ आ रहा है तो आप पूछ सकते हो क्योंकि सबसे important health है और health पी अंदर से strong हा क्या बुला मैं पहला सुख निरोगी काया थोड़ा सी मजाग चलेगा है नहीं थोड़ा चल सकता है चल सकता है हाँ आप ही मेरा मजाग उड़ा सकते हो बीजिशा को सब्सक्राइब यही तो आज इस सेशन में होने वाला है कि ऐसा क्या होता है अभी आएंगे करके इसके उपर आएंगे मतलब भार से भी फिट और अंदर से भी फिट और सिर्फ इतना है नहीं पूरी तरह से active रखना है बॉड़ी को जब हमको बॉड़ी की जरूरत है किसी भी काम को करने के जितनी देर के लिए ह्तो थो ऑड़ी हमारा साथ के अचिसमे अगर्म को सुबह भॉटना है उफजान चल रहा ह। चार बज उटना है तो बोड़ी साथ दे कुछे कोई कुप्ते पेछे पढ़ए हैं तो सथ दे यह लडगी छेञे है तो सथ दे ज़ड़ी का भाई पीछे पाघा हुआ है तो सथ दे तो ऐसा कैसे होगा बत्ता यह सब योगा और मैडिटेशन बोद वर्थ वीक 아이म आ सकाराइगा All Ko मेरे सेशन को अगर आप लोगों ने देखा होगा मैं थिरोटिकल बातों में बिलीव नहीं करता हूं कि कहीं से कुछ पढ़ लिया और बोल दिया आपने सुना हाँ सुनने में बढ़ा अच्छा लग रहा है पता नहीं करे कैसे इसमें कुछ नहीं पढ़ा है प्राक्टिकल ही अच्छा है हमारे लिए इसको इंट्रस्टिंग तरीके से करे कैसे आपको कर के नहीं दिखाना है वैसे मतलब कैसे अपने आसपास मतलब अपने साथ लोगों के साथ खेल कि अपने फ्रेंड के साथ खेल कर अफिर एक-दोनों कॉम्पिटिशन लगाए तो योगा थोड़ा इंट्रस्टिंग होगा तो इसमें आप कॉम्पिटिशन को इनवल्ब कर तो कि आप योगा अकेले करने की बज़ए अपने फ्रेंड के साथ में करो वहां पर एक थोड़ा ड्रॉबैक भी है एगर फ्रेंड ने कहा कि आज मेरा बूड नहीं है तो आपका भी मूड है मैं आ साथ में जा करके चिपक जाओ मतलब वैसे नहीं मतलब उसके साथ में रहो ठीक है अश्रील लोग बोलता हूं कुछ भी उसका मतलब कुछ और ही निकाल लेते हैं उसके साथ में आप लग जाओ लग जाओ तो जो भी है मतलब उसके साथ में आप exercise करना शुरू कर दो यह यो साथ मेडिटेशन जहां तक है मेडिटेशन योगा इस गुड़ फर मेंटल अवेरनेस बट सर एक मोस इंपोर्टेंट चीज जो नोटिस की गई है प्रोपर नूट्रिशन की नॉलेज प्रोपर नूट्रिशन की नॉलेज इंडिया मी मोसली पीपल को है नी वाट लगी जो सब देइंड़ कितना भी पढ़िए कितना भी कमाा左 वह तो नुट्रिशन की बात करॉन नहीं पता मेरी सिस्टर है प्रेक्टिसिंग नुट्रिशनिस्ट है उनसे मैं बात करता हूं ऐसा है अब उनका कैसे जल रहा है थीक है पस कहहरह किसीको इंटरष रही है इन्सिको तो मैं चरस गांजा नहीं लेता हूँ इस्ते रोइट्प में लेता हूँ डारू भी नहीं पीता हूँ यह करीब हाई ने बात देशी हमाइन !! अीर्विच बेंड आपामे से आड करवाओगे हें कुछ चीजे ऐसी हुथी है जिसको हम खाते हैं को खाने के भाद में हमारे अंदर आदस हाने लग जाता है कुछ चीज और जिसको हम खाते हैं तो हम automatically charged up हो जाते हैं तो अगर आप charged up रहना तो चाहते हो लेकिन खो जिसकी वज़े से आप पड़े रहोगे तो अब आपके अंदर एक conflux क्रियेट हो जाएगा माइंड के अंदर एक बड़ा अजीब सा कॉन्फलिक क्रियेट होगा एक तरफ से आप एक्टिव रहना चाहते हो दूसरी तरफ से आप खा ऐसा रहे हो जहां पर आप एक्टिव रही नहीं सकते तो nutrition की knowledge बहुत जरूरी है क्योंकि अपनी body को fit रखने में 90% जो roll है अगर आप में से पूछोगे although it may look odd to you all 90% जो roll है वो है diet का और 10% है exercise का और यहां पर आप किसी से भी पूछोगे कि डाइट के उपर आपका क्या है अरे नहीं नहीं में को पतला होना है मतलब लोग पोइकी चीज पता है कि अगर मैं मोटा हूँ मुझे पतला होना तो मुझे भागना है राइट, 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 सब भाग रहे हैं खचरों किसा, ब्यारा वर्ड है ये खचर, बना चाहिए मैं वेल्थ की बात करूँ, चाहिए है खचर भही क्या भही है, ये वर्ट नहीं हिलने वाला है, समझ गया ना, कि भाईए आप मेरी, फर एग्जामपल के, अ टार्गेट मिल गया, गोल मिल गया, छे महिने रहे अब उसको कोई तरीका पता ही नहीं है, क्या करेंगा भागेगा पाग लू किता है, चे महिने में नग्ट ने पार देखो के तो, अरे, डबल पहले से भी, पहले से भी बढ़िया, पहले से भी जाधा खाते पीते घर का, लो क्या बोलते हैं मोडे लोगो यावर हाते पीते घर का है मेरे ऐसे तो भूके नंगे लगते हैं कभी मेरे रेलेटर्स बोलते हैं पिटा कुछ खाया पी आगर मैंने का आप आप वो तो सही काने भी ने के लिए आपको देखो ना पेट कहा पर जा रहा है पुचास-पचास साल की उबर में प्रेगनें लगती हैं लेडी क्या हो रहा है देखो जो साइंटिफिकली पॉसिवल नहीं वह भी पॉसिवल करके दिखा रहे हैं अब जोवाने तोड़वा लगते हैं पेट में तो आप बढ़ा है अब हो तो सही काने पीने के लिए पिछो है एक रास्ता यह होता है कि भागो पागलो की तरह खचरों की तरह है या फिर क्या करेंगे सीधा ही डाइटिंग की बात करेंगे इन दो के अलावा को तीसरा option ही नहीं पता लोग को और दोनों ही बहुकुफी है डाइटिंग में आप क्या कर रहे हो अपने आपको तो अब करेंगे हैं ग्या को दोकुफी जयाएगी तो ग्राइटिंग यह द्ना वर्यों करेंगा डिलोट सब्वेक। तो अगर हमको कम खाना भी है तो उससे आप हलका फुलका इदर उदर कर रहे हो तो ठीक है लेकिन अगर आपकी जरुवत है बॉड़ी की मानलो 1600 कैलरी उसकी और आप सीधा हजार कैलरी पर आ गए एक दो दिन से उपर नहीं चल पा हो गए उसके बाद में अंदर के सारे सिस्टम्स बिगड़ने लग जाएंगे अब बताना में सही कह रहा है गलत कह रहा हूं जो लोग यह डाइटिंग करते हैं आप देखोगे उनकी स्किन लटक जाएगी या वैसे तो पतले हो गए देखने में सीख्ची पहलवान लग रहे हैं ले लेकिन और आप देखोके तो क्या होगा फैट लटक जाएगा मतलब बोड़िमे से γिया है उसल्स गिरने की वजह से वेक्ष्भु लॉस हो गया है और वेट मशीन तदेखकर कहो रहे हैं लोग potrzebittle क्मड़्यू कि मेरा बेतला में उतना किभ्यों किलों कम करना alcohol ने i care not make to talk किलो कम करना इंपोर्टेंट नहीं वेज़ आपको काफी वेट लॉस हो गया हो गास मिनिट से खड़े हो इसी लिए आपको खड़े रखा दा था देहन नूट्रिशनेस्ट है फिर भी तो नूट्रिशन की सही नॉलेच मैलब क्या होता है अगर मैं नूट्रिशन का अब मैं इहां पर एक डिस्क्लीमर डालना चाहूंँगा कि मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूं मैं कोई प्रोफेशनल नूट्रिशन तो मैं क्या कर रहा हूं, जिस तरह से फिट रहता हूं, एक्टिव रहता हूं, मैं सिर्फ अपना एक्स्पिरिंस आप लोग के साथ में शेयर कर रहा हूं तो मैं आपको बता नहीं रहा कि आपको क्या करना है, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि मैं क्या करता हूं मेक सेंस? और यह नॉलेज ऐसी है जो बहुत इंपॉर्टेंट जो आप लोगों के पास में होनी ही चाहिए कि हमारी जो भी डाइट है जो भी हम खाते हैं उसमें कितने काब्स होने चाहिए काब्स का मतल होता है काब्स हो फाइटरे अजया तो हमको पता होना चेह हें क्या होता है प्रोटीन अच में Bhansky Pls से हैंटेंट उसके अलावा, चोपिस किन है उसके लिए बहुत जरूरी अंडर जो बॉड़ी के फंक्सें उसके ले बहुत ज़रूरी है तो मिबहुत और ऑफब बहुत जरूरी है' ऐसा नहीं कि फैट कम करना है रोटी पर से घी लगाना बंद और हम सोच रहे हैं कि अब हमारे बहुत अच्छी डाइटिंग चल रही है ऐसा नहीं होता है यह सब कर रहे होगे आप लोग लेकिन यह क्या है बिना सोचे समझे अक्ट करने वाली बात है कि किसी ने कह दिया और अच्छा होता है तो ऊलेव उल्यूइल यूस करना शुरूर कर दिया और उससे बूचा जाकरके दुग refresh क्यांसे सबसे बढ़या कॉन सा होता है यह आपसेए जो चड़ा है मस्टर और होगया अगर आपको पियुर कहीं से मिल जये तो उसके अलावा अपना देसीगी हो गया, वो कोई बुरा नहीं है, coconut oil is best, बहुत ही अच्छा है तो nutrition का अगर मैं आपको short में बताऊं कि मेरा अगर daily routine क्या है, आप लोगों ने मेरी ने मेरी बाडी में जो मसल परसेंटेज हैं कि मेरी जो बौडी हैं मसल परसेंटेज ज्यादा है तो यह अच्छा होता है अगर आपका वेट लॉज तो हो गया लेकर उसमें फैट परसंटेज बहुत ज्यादा है और मुसल परसंटेज कम है तो यह आपके लिए बुरा है आपकी बोन्स के लिए भी बुरा है तो हमारा टार्गेट क्या होना चाहिए मुसल्स को बढ़ाना है फैट को घटाना है अगर ऐसा रहेगा तो आपको मैंड भी अक्टिव रहेगा ब्रेन ऑप्टिमम लेवल पर काम करेगा बॉड़ी में जो एनरजी है वो बनी रहेगी चलो मैं सुबह से स्टार्ट करता हूं सुबह से क्या रूटीन होना चाहिए सुबह उटते ही थोड़ सुबह हनी लेमन ड्रिंक पीने के क्या फाइदे हैं क्या नुकसान है तो आपको फाइदे भी मिलेंगे और नुकसान भी मिलेंगे आपको क्या देखना है कि आपकी बॉड़ी कैसे रियाइक कर रही है समझ गए है मलना nutrition में और health में कोई hard and fast rule नहीं है आपको समझना होता है अपनी खुद की बॉड़ी को कि मेरी बॉड़ी कैसे respond कर रही है जैसे मेरी बॉड़ी बहुत अच्छे से respond करती है उसके बाद में जो भी अपने दिन चर्रे आके सुबह के काम होते है वो करे उसके बाद में इमीचेटल एक फ्रूट काना है यह मैं करता हूँ मैं आपको कि अब डिपेड नहीं करते हैं अनार खाने लग गए तो हो गया काम अपका है लगे रहोगे एक गंड़े तक यह काम दादी करें तो अच्छा लगता है जो दादी नानी के लिए चोड़ दो कि आज अनार खाने का बड़ा हमान है ले बेटा में लगी हूँ इस वेटर बुं यह पूरी के पूरी एक मील हो घए आपकी बॉड़ी को आइडेली हर 3-3 घंटे में एक मील चाहिए यह हम नहीं करते हैं क्या करते हैं सुबह ब्रेकफास्स किया उसके बाद में सीधा लॉंच किया कितने घंटे बाद उसके बाद में सीधा डिनर और डिनर तक तो हम हपशी बन चुके होते हैं मर रहे होते हैं कि लाओ खाना लाओ पांच मिनटे भी लेट हो जाता है तो पता नहीं क्या हालत हो जाती है आपको कभी भी इतनी जादा भूक नहीं लगनी चाहिए कि आप खाने के लिए पागल हो जाओ ये इसका लॉजिक है कि हर 3-3 घंटे में थोड़ा-थोड़ा कुछ ना कुछ खाना है उसके बाद में पार्क चला गया 10-15 मिनिट वॉक के लिए अब वहाँ पर जाकर कि क्या करना है वो अंदर से आ रहा होता है कभी होता है कि बैठ करके अराम से लोगों को देख रहा हूँ कौन क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है सिर्फ डीप ब्रीजिंग कर रहा हूँ कभी है कि कुछ बेसिक से पुश अप्स करने का मन कर रहा हूँ तो पुश अप्स कर लिए मतलब कोई रूटीन नहीं है, आप समाज़ किए है, रूटीन ये है कि मुझे डेली जाना है, पंदरा मिनिट के ले, लेकिन ये नहीं है कि वहाँ पर जा करके क्या करना तो इससे क्या होता है, कि वो बोरिंग नहीं होता कभी तो कि रोज को अलग बहुता है पर यही अगर मैं कहूं कि मुझे डेली पार्क में जाना पड़ेगा क्योंकि मुझे फिट रहना है इस तो बोरिंग, आपका मनी नहीं करेगा अटले दिन जाना है तो मुझे रोज मज़ा आता है, रोज में कुछ अलग देख रहा होता हूं जिसे वहाँ बैठा तो मैं एक दिन क्या उबजर्व कर रहा था यह अजीव अजीव सी चीज आपको यह रहे क्या बाते कर रहे हैं समझ आरी है नहीं उपर से जा रहे हैं एक दिन में क्या देख रहा था कि अवारे गर के पास में एक पार्क है वहाँ पर डेली ना लोग वहाँ पर जाकर के कबूतरों के लिए दाना डालते हैं तो बहुत सारे कबूतर आ जाते हैं नॉर्मली यह रोज होता था लेकर उस दिन मैंने एक अजीब सी चीज देखी वहाँ पर कोई कबूतर नहीं था फिर मैंने देखा क्या चक्कर है तो वहाँ पर एक पोल है जहां पर जगे है जहां पर कबूतरों के लिए डाना डालते है उस पोल के ऊपर एक कील बैठी हु और पता भी नहीं लगा, मेडिटेशन क्या समझते हो आप लोग कि आपको एक मंतर दे दिया और उसको जपे जा रहे है वह मेडिटेशन है, मेडिटेशन का मतलब क्या है ध्यान देना एक जगे पर अपने थौट्स को देख लेना मेडिटेशन है, अपने माइंड को अब् हुआ है, कहानिया सरी है, क्या हो गया है, चल बोतल लेके आते हैं, एक की के पैसेटी है, चार बोतल पी जाते हैं, तो उस वक्या कर सकते हो, एक option तो यह है, नशे में चले जाओ, बूल गया है, और उल्टी सीधी हरकते करो, तो अब क्या हो रहा है, अब ध्यान से दूर ज इंटरस्टिंग दन दिस, फेस भी कैसे गरते हैं, मतलब देखो के अंदर चल क्या रहा है, इस सो इंटरस्टिंग, दिस रियल मेडिटेशन, रियालिटी और इल्यूजन के बीच के डिफरेंस को समझना, अप मेडिटेशन है, थौट से एक इल्यूजन है, यहं को कब समझ जाता है, दिखाओं आपको प्राक्टिकली दिखाओं, देखो, रियल मेडिटेशन समझो क्या होता है, अपने आपको बोलो, देखता हूँ मेरे माइड में क्या थौट चल रहे हैं, इतना सा बोल दो अपने आपको, बढ़ा इंटरस्टिंग कुछ होगा यहां पे, आप म पुरे ध्यान से देखो, बताओ क्या होता है, यह आप सबका एक्सपेरियंस है यह मैं बोल रहा हूँ, ब्लैंक हो गया, तो क्या हो रहा था, क्या एक्सपेरियंस आपका कह रहा है, जैसे ही आपने अपने थाउट्स को देखना शुरू करा, तो थाउट्स गायब, जैसे ही आप उसको देखते हो, वो गायब हो जाते, इसका मतलब क्या है, थाउट is just an illusion, देखता हूँ मैं अपने अंदर ये अंदर क्या बोल रहा हूँ, बिना बोले कोई थाउट नहीं होता है, तो देखता हूँ मैं अपने अंदर ये अंदर अपने आपको क्या बोल रहा हूँ, जैसे देखता हूँ, बोलना बंदो जाता है, सल्जे, ये meditation है, ये आपको कोई सिखाएगा नहीं, किसी बुक में नहीं मिलेगी इस तरह की meditation, ये समाझना परता है, जैसा इसलिए हु तो उस भूत के बारे में जो आप सोच रहे थे कि उस अंधेरे कमरे में वहाँ पर भूत होगा, जब जा कर के देखो कोई भूत नहीं मिलेगा, जैसे बुक मिल गया तो है, मिल गई तो है, जैसे फटा फटा आगे बढ़ते हैं, हेल्थ के ओपर वापिस से आते हैं, मैं आ करने से आपकी बॉड़ी किस तरह से रिस्पॉंड कर रही है, तो क्या किया, फूट काये उसके साथ में सवह रूड़ा सवाज़ा से नहीं करते हैं, तो थोड़ा सा अराम अराम से वाग किया, उसकी भी कोई पैटन नहीं है कि रोज यही करना है, कभी बैठा हुआ हूँ, कभी मन कर रहा है तो पाक में exercise भी कर रहा हूं, कभी सिर्फ चल रहा हूं, कभी तेस्ट चल रहा हूं, कभी धीरे चल रहा हूं, कभी jogging कर रहा हूं समझ गए? कोई pattern नहीं है, routine है, routine जरूरी है कि हाँ daily, 15 minute जाना है तो जाना है, वहाँ पर भी कोई लकीर का फकीर नहीं हो, कि इतने बज़े जाना है, इतने बज़े नहीं गया तो पता नहीं क्या हो जाएगा, कभी जल्दी भी चला गया, कभी लेट भी चला गया उसके बाद में क्या हुआ, वापिस आया, अपने घर पर आ करके योगा किया, around 20-25 minute योगा के साथ में मैंने कुछ और चीज़े हैं, उसको mix किया हुआ है, मतलब basically वहाँ पर क्या करना होता है, पहले muscles को stretch करना होता है, उसके बाद में muscle की strengthening की कुछ exercises करना होता है तो योगा interesting हो जाता है, करता अकेला हूँ, किसी के साथ में नहीं करता हूँ, उसके बाद में कुछ देर के लिए silently बैढ़ जाता हूँ, और देखता हूँ अंदर क्या thought चल रहा है, जैसे भी आप लोगोंने देखा, देखा था ना, तस मिनिट के लिए हमें पता तो होना आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपको पता है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, उसके बाद में किया breakfast, at around 9 और 9.30, वहाँ पर भी कोई fix नहीं है, बट 9-9 के बीच में मैं कर लेता हूँ breakfast, breakfast must be heavy, वो सबसे heavy meal होनी चाहिए आपकी, जादा खाने से आप यह मत समझ आप लोगों ने सुना है इसके बारे में, oat supma, that is very healthy, उसमें कुछ आप vegetables डाल दो, यह डाल दो, यह डाल दो, मेरे को खुद को भी cooking आती है basic सी, तो अगर घर पे कोई नहीं होता है, तो मैं खुद ही बना लेता हूँ, ऐसे daily change होता है, कभी brown bread में peanut butter लगा दिया, वो ले लि इसमें nutritional content बहुत अगड़ा है, जैसे बेशन का चीला बहुत अच्छा है आपकी health के लिए, तो breakfast के साथ में मैं क्या लेता हूँ, मैं protein shake लेता हूँ, but not whey protein, मैं brand बता हूँ, ऐसे लिए, marketing हो रही है, but आप कोई भी ले सकते हो, जिससे muscles बनती है, जिससे hair linked है, skin, मतलब सब क 50 gram तो लेना ही लेना है, अपने survival के लिए, लोग इतना भी नहीं लेते है, उंटी सीदी डाइट खा रहे होते है, और चीजों को mix किया जाता है, जैसे इंडिया में खिचडी बहुत चलती है, तो बहुत अच्छी है, तो उसमें दाल को और चावल को mix किया जा रहा है, तो कुछ ऐसे amino acids है, जो डाल में नहीं है, डाल में कुछ amino acids हैं जो चावल में नहीं है, इन दोनों को mix कर दिया तो complete हो गया, थोड़ा जादा तो नहीं हो रहा है यह सब चीज़े, चल रहा है, काम का लग रहा है, भूख लग गए, भूख लग गए, बगाएं पाजी, छखले फ्रूट ले गया, फ्रूट से क्या मिल रहा है, फाइबर मिल रहा है, बॉड़ी के लिए क्या ज़रूरी है, सिर्फ काब, प्रोटीन और फैट ज़रूरी नहीं है, फाइबर भी बहुत ज़रूरी है, उसके बाद में लंच किया नियर अबाउट दो बजे के आसपस, आओ अफिस में अवयड करो, तो साथ में थोड़ा सा मिक्स वेज ले लिया, दो रोटिया, साथ में finns 2 कटोरी दाल हो गई, रोज अलगALग ट this after 5οι के असपास उक्ष में अखरोट खाली है, चार-पंच, बहुत जाधा नहीं घाने आए है यहांपे, त साय सिर्फ दीख ज मैंड है, वो अटमांटिकली ऐसी प्रोग्रायम्त हो जाएगाρη कि ये जो बन्दा है ये मुझे कभी भूका नहीं मरने देगा आपके मांड को मता होता है नहीं तो अगर मैंड को स्च्छ खाता है, लांच करता है उसके बाद आज गंटे भी खाओ तो मैं तो हुद्टी वो पतला होना किसी काम का नहीं है वही से मैंने सेशन को शुरू किया ना कि एक है अब भार से दिखो एक है अंदर से फिट हो और अक्टिव भी हो मुस्ट इंपॉर्टेंट क्या है यू मस्ट फील अक्टिव उसके बाद में क्या किया डिनर का जितनी जल्दी करो उतना बेटर है मैं साथ बैसे पहले कर लेता हूं डिनर जो है वो सबसे हलका होना चाहिए आपका जो भी फिटनेस लेवल है उसको डिरेक करेक्शन डिनर से ह इसके एक कहवत भी है मेरे को exactly याद नहीं कहते हैं कि जैसे सुबह खाओ तो राजा की तरह है रात को खाओ बिखारी की तरह है बिखारी ऐसा जिसको जादा भीक नहीं मिली है नहीं तो आप कहोगे नहीं बिखारी को आज राजा से भीक मिली है तो डावत है यहां पर डिनर लोगों का सबसे हेवी हो रहा है और सबसे लेट हो रहा है मैं क्या रहा हूँ दिनर जल्दी से जल्दी और लाइट से लाइट तो अब आप क्या कर सकते हो रात को दूद्ध पी सकते हो दूदी पीते हैं, तो बढ़िया हो गया, भूख लगरे तो एक गिलास की पिजाए, दो गिलास दूद पीजाओ गरम रात को, वही दिक्कत नहीं है, इतनी कैलरीज नहीं है, में शूगर के अंदर आरी हैं कैलरीज, दो चममच भरके डालती, मानलो 15 ग्राम की एक चममच है, दो चममच हो गई 30 ग्राम, इंटू 4 कर दो, तो यह वाइट से थोड़ा सा दूर रहो, तो बजाए चीनी डालने के, और चीनी से आपको एकदम से एनरजी मिली और एकदम से एनरजी गिरी, आपको क्या चाहिए, पूरी रात आप ठको नहीं, सुबह फैश उठो, तो एक गिलास की बजाए, दो गिलास पी लो, फिंगा दूद पिना शुरू कर दो, फिखा आपको लग रहा है, लेकिन फिका होता नहीं है, उसमें भी शुगर होती है, ऐससी कोई चीज नहीं है, जिसमेह क्या है, कार्बस है, ऐसा कुछ नहीं है, जो आप खा रहे दिनर किया, या आठ बजे डिनर किया, दस बजे एक गलास दूद पी लिया, फीका, धीर धीर आदर डालोगो तो फीका यह अच्छा लगने लग जाएगा, कुछ दिनो बाद, फिर मीठा अच्छा ही नहीं लगेगा, उसके बाद में और एक घंटे बाद एक गलास और पी ल तो वो धीरे-दीरे रिलीज होता है, तो रात को आमारी बॉड़ी को, जो रिपेर वर्क होता है, आपकी पूरी बॉड़ी का, वो रात को हो रहा होता है, तो रात के लिए इस एक्स्ट्रीमली गुड, कि अगर आप रात को प्रोटीन लेते हो, उससे एक और बेनेफिट क् होता है, सुबह आप पूरी एनरजी के साथ उठते हो, यह पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हमारा तयार हो गया, इसमें फाइबर भी आ गया, पानी का आप आज से दस गलास पी सकते हो एक दिन में, और इसमें प्रोटीन भी आ गया, काब्स भी आ गया, सब कुछ आ गया इसक होनारा हो अग्परीट, आप लिए बडे अप्न में, थन इसमें था जो जो में कहें हिएं होय है, बहुत टेस्टी, मलर्लब थे weinig मुर्फ आप लहाह, एक मिनित के लिए भी भूका नहीं होता हूँ पूरे दिन में, समझ एगए ? कोई ढैटिंग नहीं होता हुए, समझ क तो मेरी आदत पढ़ गए धीरे खाने की, हमें चाहूं भी तो तेज नहीं खा सकता, चबा करके खाने की आदत पढ़ गए है, हमें ठूस नहीं सकता, तो वो नहीं हो सकता. शेपि विश्व अल दरीगास्ट! झाल दरीगास्ट